हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। आज इस वीडियो में हम क्लास नंबर थ्री को स्टार्ट कर रहे हैं और आज की क्लास होगी बहुत ज़्यादा important if you are preparing for CTET exam. तो यहाँ पर हम आज लैंग्वेज स्किल्स के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे मैं आप लोगों को पहले ही बता देती हूँ कि जो आपका सीबीटी में जो CTET की परीक्षाएं जो आपकी आयोजित की जा रही हैं उसके अंदर जो टॉपिक पूछे जाते हैं वही टॉपिक मैं यहाँ पे आप लोगों को करवाऊंगी। कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं बताऊंगी जो एग्जाम में नहीं पूछा जाता और सिर्फ वही पॉइंट हम डिस्कस करेंगे जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो कहने का मतलब है कि इस टॉपिक को मैं बहुत ही ब्रीफ में बताऊंगी, बहुत डिटेल नहीं, केवल टू the point हम लोग यहाँ पे सारी चीज़ों को समझने वाले हैं। इसीलिए do not skip this video. अगर आप अच्छा स्कोर करना चाहते हो तो डेफिनेटली तीन से चार नंबर इस वीडियो से आपके ज़रूर आपको मिलेंगे। तो चलिए फिर एक एक करके बात करते हैं, सारे कौशलों के बारे में समझते हैं। लास्ट वीडियो में हमने एक्विजिशन और लर्निंग डिस्कस किया और उसमें भी हमने उससे पहले स्किल्स के बारे में हम ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं। तो आज हम लोग लैंग्वेज स्किल्स में चारों कौशलों से जहाँ जहाँ से क्वेश्चन आते हैं उनको कवर करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगी लिसनिंग से, और लिसनिंग से क्वेश्चन क्या आता है वो आपको जानना ज़रूरी है। तो अगर आप कोई किताब भी पढ़ रहे हो या आप आपने कोई बुक ली है, कुछ भी आप पढ़ते हैं, तो वहाँ पे आप हो सकता है कि बहुत लोग डेफिनेशन रट रहे होंगे। कभी भी डेफिनेशन से और बहुत ज़्यादा डिटेल थ्योरी से क्वेश्चन यहाँ पे नहीं आया है। लिसनिंग की जब भी हम बात करते हैं, अच्छा उससे पहले एक भाषा स्किल लैंग्वेज कौशल के बारे में कुछ और बता देती हूँ। जैसे एल एस आर डब्ल्यू होता है, ठीक है, ये सबको पता होगा कि हम लैंग्वेज कैसे सीखते हैं, एक ऑर्डर से सीखते हैं। हमारा लैंग्वेज को सीखने का एक क्या है, नेचुरल ऑर्डर है और हर व्यक्ति, हर मनुष्य जो है इसी क्रम से सीखता है। लेकिन अगर बात की जाए टीचिंग की कि हमें लैंग्वेज के कौशलों को, स्किल्स को कैसे पढ़ाना चाहिए, ये क्वेश्चन काफ़ी CTET में आया हुआ है कि एक टीचर को लैंग्वेज के जो स्किल्स हैं, भाषाई कौशल है, उनको किस तरह से पढ़ाना चाहिए, क्या उन्हें हमें क्रम से पढ़ाना चाहिए या फिर उन्हें हमें एकीकृत पढ़ाना चाहिए। तो याद रखना, हमेशा पढ़ाने का तरीका क्या होता है, इंटीग्रेटेड होता है। हमेशा क्या होता है, पढ़ाने का क्रम इंटीग्रेटेड होता है। हमेशा एक टीचर जो भी कौशल सिखाता है एल एस आर डब्ल्यू, उनको क्रम से ना सिखा के इंटीग्रेशन से सिखाता है। लेकिन अगर ये पूछा जाएगा कि हमारे सीखने का क्रम क्या होता है, लैंग्वेज को एक्वायर करने का क्रम क्या होता है, तो वो होता है एल एस आर डब्ल्यू, ठीक है। अब receptive skill, productive skill already मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, तो मैं अभी वो डिस्कस नहीं करूँगी, ठीक है। आप मेरी पुरानी वीडियो, पहले की दो वीडियो जाके देख सकते हैं अगर आपको शुरू से पढ़ना है, ठीक है। वहाँ पे मैंने फर्स्ट क्लास में स्किल्स के बारे में डिस्कस किया था, आस्पेक्ट, तो वो वीडियो आप देख सकते हो। अब हम बात करते हैं कि लिसनिंग से क्वेश्चन क्या पूछा जाता है। तो लिसनिंग से सबसे पहले एक चीज़ याद रखना, लिसनिंग के अंदर क्या इन्वॉल्व होता है। लिसनिंग के अंदर इन्वॉल्व होता है क्या होता है, केवल सुनना नहीं होता है। सबसे पहले हम लिसनिंग करते हैं किसी भी चीज़ को और उसके बाद हम क्या करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं, ठीक है। तो लिसनिंग प्लस रिस्पॉन्डिंग जो है वो हमारे लिसनिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है। कभी भी केवल सुनना लिसनिंग नहीं होता है, केवल हियरिंग करना लिसनिंग नहीं होता है। लिसनिंग का अभिप्राय है कि आपने मेरी बात को सुना एंड अगर आप मेरी बात को सुन के भली भांति अच्छे से रिस्पॉन्स कर रहे हैं तो लिसनिंग प्लस रिस्पॉन्डिंग जो है ये दोनों क्रम लिसनिंग में शामिल होता है। अब यहाँ से क्वेश्चन क्या आता है, दो प्रकार की अप्रोचेस से क्वेश्चन आता है, ठीक है, दो प्रकार की अप्रोचेस से क्वेश्चन आता है। एक होता है आपका top down approach, very very important है, ये रीडिंग में भी आता है और ये लिसनिंग में भी आता है, दोनों में आता है, ठीक है। एक टॉप डाउन होता है और एक बॉटम अप होता है, ठीक है। तो इन दोनों को डिस्कस कर लेते हैं इसमें। इसमें आपको केवल यही पढ़ना है लिसनिंग में, ठीक है। दो अप्रोच से क्वेश्चन आता है। टॉप डाउन अप्रोच और बॉटम अप्रोच में क्या अंतर है, तो देखो पहले बॉटम अप डिस्कस करती हूँ। अगर आप किसी भी चीज़ को साउंड से स्टार्ट करना स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आप कोई भी चीज़ है आप पहले साउंड सिखा रहे हैं, मतलब मान लीजिए मैं बच्चों को लिसनिंग कराना चाहती हूँ और लिसनिंग में सबसे पहले मैं ये चाहती हूँ कि मेरी क्लास के स्टूडेंट जो हैं वो साउंड को सीखें, पहले मैं उनको साउंड को सुनने पे फोकस करूँगी, यानी कि मेरी जो अप्रोच है वो क्या है, साउंड से शुरू हो रही है। तो जब हम साउंड से जाते हैं वर्ड्स पे, ठीक है, और अगर हम वर्ड्स से जाते हैं फ्रेजेस पे, यानी कि वर्ड के बाद मैंने छोटे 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 फ्रेजेस सिखाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, या फ्रेजेस के बाद मैं जा रही हूँ सेंटेंस पे, ठीक है, सेंटेंस पे, और सेंटेंस के बाद मैंने लास्ट में बच्चों को पैराग्राफ सिखाया, तो इस अप्रोच को कहा जाता है बॉटम अप अप्रोच। क्योंकि मैं यहाँ पे कैसे जा रही हूँ, साउंड से जा रही हूँ, यानी मैं यहाँ पे यूनिट से शुरू कर रही हूँ किसी चीज़ को सिखाना। तो जब भी हम यूनिट से शुरू करते हैं, साउंड से शुरू करते हैं, या मैं बोलूँ कि हम जब भी पार्ट से स्टार्ट करके होल पे जाते हैं, तो उसको कहा जाता है bottom up. Part to whole जा रहे हैं आप, आप साउंड से पैराग्राफ पे जा रहे हैं, या आप यूनिट से होल की तरफ जा रहे हैं, यूनिट से आप वहाँ पे पैराग्राफ और सेंटेंस की तरफ जा रहे हैं, तो ये बॉटम अप होता है। इसी का अगर मैं उल्टा कर दूं तो क्या बन जाएगा आपका आंसर, टॉप डाउन बन जाएगा, ठीक है। अब देखो टॉप डाउन से रिलेटेड कीवर्ड्स मैं आपको बता देती हूँ। टॉप डाउन क्या होता है, इसी का जस्ट उल्टा कर दो, इसी क्रम को उल्टा कर दो। अगर जो बच्चा है वो अपना प्रीवियस नॉलेज यूज़ कर रहा है, ठीक है, प्रीवियस नॉलेज को उपयोग करते हुए आगे बढ़ रहा है, या फिर मैं बोलूँ कि वो बच्चा पहले एज अ होल किसी भी चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहा है तो टॉप डाउन है। होल टू पार्ट जाना टॉप डाउन होता है, पार्ट टू होल जाना बॉटम अप होता है। अगर एक बच्चा मीनिंग से स्टार्ट कर रहा है किसी चीज़ को सीखना, मान लो आप लिसनिंग कर रहे थे, आपका फोकस अर्थ पे था, तो आपकी जो सुनने की अप्रोच है वो टॉप डाउन है। अगर एक बच्चा रीडिंग कर रहा है और वो अर्थ से शुरू कर रहा है, अपने पूर्व ज्ञान का उपयोग कर रहा है, तो वहाँ पर टॉप डाउन हो जाएगा। तो मीनिंग से जाना यहाँ पे टॉप डाउन होता है। इसके अलावा पूछा जाता है जब आप पैराग्राफ से किसी भी चीज़ को पैराग्राफ से आप अगर साउंड की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, या फिर आप बाद में होल से यूनिट जा रहे हैं, अगर आप होल से यूनिट यूनिट बाद में जा रहे हैं तो आपका आंसर क्या होगा, टॉप डाउन होगा। So this is the basic difference between top down approach and bottom up approach. एक बार और रिवाइज करते हैं, ठीक है। मैंने ये सारे कीवर्ड्स बताए हैं which you have to remember. Top down है तो प्रीवियस, ठीक है, प्रीवियस नॉलेज को यूज़ करना टॉप डाउन है। आप अपना पुराना ज्ञान अगर किसी चीज़ में लगा रहे हैं तो आपकी जो प्रक्रिया है वो टॉप डाउन है। इसके अलावा होल टू पार्ट की तरफ जाना, मीनिंग से स्टार्ट कर रहे हो टॉप डाउन है, पैराग्राफ से साउंड पे जा रहे हो टॉप डाउन है। बॉटम अप इसका उल्टा है, साउंड से स्टार्ट करके पैराग्राफ पे जा रहे हैं, साउंड से वर्ड, वर्ड से फ्रेजेस, लास्ट में पैराग्राफ सिखा रहे हैं अगर आप, तो आपका जो अप्रोच है वो बॉटम अप है, ठीक है। और पार्ट टू होल इसको कहा जाता है बॉटम अप को। तो ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं अगले पे, आप हो सके तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और मैं इस, जो है as a whole PDF share कर दूंगी टेलीग्राम पे इसका रिटर्न, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम। तो ये था लिसनिंग में। अब आते हैं आगे स्पीकिंग में क्या पूछा जाता है। तो देखो स्पीकिंग में एक स्पीच का टाइप पूछा जा रहा है, एक्सटेम्पोर स्पीच क्या होती है, ठीक है। एक, एक स्पीच का टाइप पूछा जाता है, एक्सटेम्पोर स्पीच क्या होती है। तो ये याद रखना कि एक्सटेम्पोर स्पीच वो स्पीच होती है जहाँ पे विदाउट एनी प्रिपरेशन आप बच्चे को कोई स्पीच बोलने के लिए आ, कह देते हो, ठीक है, विदाउट एनी प्रिपरेशन होती है ये। आपने किसी बच्चे को बोला खड़े करके क्लास में कि चलिए अपना इंट्रोडक्शन दे दीजिए, तो यहाँ अगर बच्चा रेडी पहले से नहीं था, उसको नहीं पता था, अगर as a without any preparation आप कोई स्पीच बोलने के लिए बोल देते हो तो उसको एक्सट्रेम्पोर स्पीच बोलते हैं। और स्पीकिंग में कुछ ज़्यादा खास पूछा नहीं जाता है। तो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। स्पीकिंग में बेसिकली पेडागॉजिकल क्वेश्चन आते हैं कि अगर आपको स्पीकिंग को डेवलप करना है तो क्या क्या करेंगे, जो आप क्वेश्चन कर लोगे, ठीक है, वो क्वेश्चन ईजी होते हैं, वो आप कर लोगे। अब आगे बढ़ते हैं सबसे इंपॉर्टेंट रीडिंग पे। तो इस पूरी वीडियो में मैं फोकस करूंगी रीडिंग और राइटिंग दोनों पे। तो रीडिंग के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे चार प्रकार की रीडिंग दी हुई है जिनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आती है साइलेंट रीडिंग। तो देखो साइलेंट रीडिंग जो वो रीडिंग होती है जो प्राइमरी लेवल पे अच्छी होती है, ठीक है। साइलेंट रीडिंग प्राइमरी लेवल पे अच्छी होती है। ये क्या करती, सॉरी अपर प्राइमरी पे अच्छी होती है silent reading, not for primary.
अपर प्राइमरी लेवल पे बच्चे साइलेंट रीडिंग ज़्यादा करते हैं। साइलेंट रीडिंग में क्या डेवलप होता है, बच्चे का कॉम्प्रीहेंशन डेवलप होता है। तो ये कॉम्प्रीहेंशन वर्ड याद रखना, यानी उसकी समझ यहाँ पे विकसित होती है, यहाँ पे उसकी क्रिटिकल थिंकिंग विकसित होती है, क्रिटिकल थिंकिंग वो कर पाता है, और यहाँ पे उसकी सेल्फ स्टडी की हैबिट डेवलप होती है for silent, with silent reading. अगर एक बच्चा साइलेंट रीडिंग कर रहा है तो उसकी सेल्फ स्टडी अच्छी हो रही है, उस अपर प्राइमरी पे अच्छा माना जाता है, और यहाँ पे उसकी कॉम्प्रीहेंशन लेवल अच्छा होता है, उसका क्रिटिकल थिंकिंग अच्छा होता है। अब आते हैं लाउड रीडिंग पे। तो लाउड रीडिंग जो है वो प्राइमरी लेवल पे अच्छा माना जाता है, ठीक है। और सबसे बड़ा फ़ायदा है लाउड रीडिंग का कि इससे प्रोनाउंसिएशन जो है, प्रोनाउंसिएशन बच्चे का अच्छा होता है, जो वो बोल रहा है उस वो विकसित होता है वहाँ पे, ठीक है। और इससे क्या होता है, जो शाइनेस है, बच्चे की शाइनेस या हेजिटेशन जो है, जो हिचकिचाहट होती है, तो हेजिटेशन दूर करने में, शाइनेस दूर करने में, उनकी प्रोनाउंसिएशन को सुधारने में छोटे लेवल पे लाउड रीडिंग कराई जाती है। इसीलिए प्राइमरी पे इसको अच्छा माना जाता है, because यहाँ बच्चा थोड़ा एक्टिव होता है, ठीक है। तो उसकी प्रोनाउंसिएशन शुरुआती समय में वो जो बोलने की जो पावर है वो अच्छी होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे इंटेंसिव रीडिंग के बारे में। इंटेंसिव रीडिंग को कहते हैं डिटेल्ड रीडिंग। क्या कहते हैं? डिटेल्ड रीडिंग भी बोला जाता है इसको, ठीक है। इसमें क्या होता है, जैसे आप किसी एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो, ठीक है, आप किसी एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो तो ये इंटेंसिव है, या आप ग्रामर की चीज़ें जहाँ पढ़ रहे हो, या फिर आप बहुत ज़्यादा डेप्थ में कोई चीज़ पढ़ रहे हैं तो वो आपका इंटेंसिव रीडिंग होता है। जैसे एग्जाम के लिए पढ़ना, एकेडमिक्स के लिए पढ़ना, इन डेप्थ कोई चीज़ पढ़ना, तो ये इंटेंसिव रीडिंग है, इसको डिटेल्ड रीडिंग बोला जाता है। और अगर मैं इसी का उल्टा कर दूँ तो क्या हो जाएगा, एक्सटेंसिव रीडिंग हो जाएगा। एक्सटेंसिव रीडिंग के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो क्या-क्या पूछा जाता है एक्सटेंसिव में। एक्सटेंसिव रीडिंग जहाँ भी आएगा तो आएगा नॉवल रीडिंग, अगर आप कोई नॉवल पढ़ रहे हैं, अगर आप कोई शॉर्ट स्टोरी पढ़ रहे हैं, ठीक है, या फिर कोई कॉमिक पढ़ना, कोई मैगजीन पढ़ना, कोई न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, तो ये सब जो रीडिंग होती है वो सब आपकी एक्सटेंसिव रीडिंग होती है। एक्सटेंसिव रीडिंग को हम नॉन डिटेल्ड रीडिंग भी बोलते हैं। क्या कहते हैं? नॉन डिटेल्ड बोला जाता है इसको। और ये जो है एक्सटेंसिव रीडिंग, ये याद रखना कि एक्सटेंसिव रीडिंग फन के लिए या फिर एन्जॉयमेंट के लिए या फिर ये आ, केवल और केवल प्लेजर के लिए होती है, ठीक है। प्लेजर, फन, एन्जॉयमेंट के लिए पढ़ना या अपनी जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए पढ़ना। आप अगर केवल एक जनरल अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हो किसी चीज़ की, मान लो कोई नॉवल पढ़ के आप कोई ज्ञान लेना चाहते हो, जनरल अंडरस्टैंडिंग लेना चाहते हो, तो उसके लिए हम एक्सटेंसिव रीडिंग करते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर दो रीडिंग के और टाइप है जहाँ से क्वेश्चन आता है, यहाँ पे बता देती हूँ, ठीक है। तो दो रीडिंग कौन कौन सी है, स्कैनिंग और एक होती है स्कीमिंग, ठीक है। दोनों में डिफरेंस बता देती हूँ। स्कैनिंग, स्कैन, स्कीमिंग भी रीडिंग की जो सब, सब, सब स्ट्रेटजी होती है रीडिंग की, रीडिंग का टाइप ही इसको कह सकते हैं। याद रखना कि जो स्कैनिंग और स्कीमिंग होती है ये दोनों ही क्या होती है, क्विक रीडिंग होती है, क्विक जल्दी से करते हैं हम इसको, ठीक है, क्विक रीडिंग है और दोनों ही साइलेंट तरह की रीडिंग होती है। फर्क सिर्फ या, ये है कि अगर आपके पेपर में आएगा स्किमिंग करना तो आंसर में क्या-क्या आपको दिखेगा, जिस्ट के लिए पढ़ना स्किमिंग, ओवरऑल पढ़ना, ओवरऑल अगर आप पढ़ना चाहते हो स्किमिंग होगा, जनरल अंडर जनरल आइडिया के लिए, जनरल आइडिया के लिए अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो स्किमिंग होगा, ठीक है। और अगर आपसे स्कैनिंग पूछेगा तो स्कैनिंग में क्या-क्या आ जाएगा, अगर आप स्पेसिफिक हो, स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन के लिए पढ़ना स्कैनिंग है, अगर आप बहुत स्पेसिफिक पढ़ना चाहते हैं, या फिर यहाँ से आ जाएगा पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन, ठीक है, पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन के लिए पढ़ना स्कैनिंग है, या फिर पूछ लेगा, स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन के लिए पढ़ना, ठीक है, तो वो स्कैनिंग है। जैसे कि मान लो यहाँ पे मैं किसी, किसी पर्सन का नंबर देखना चाहती हूँ कि उस पर्सन का मोबाइल नंबर क्या है, तो अगर मैं एक डायरी में से एक पर्सन का मोबाइल नंबर निकालूँ तो वो क्या है, वो बहुत स्पेसिफिक है, मैं केवल और केवल उस, उसी चीज़, उसी इंफॉर्मेशन को जानना चाहती हूँ, तो वो स्कैन करना हुआ। तो स्कैनिंग कब होता है, जब आप पर्टिकुलर चीज़ के लिए पढ़ते हो, स्पेसिफिक पढ़ते हो, या आप कोई एक, एक इंफॉर्मेशन के लिए जब आप पढ़ रहे हो, वो आपका स्कैनिंग है। स्कीमिंग क्या होता है, as a gist, overall idea निकालने के लिए, जनरल आइडिया निकालने के लिए हम स्कीमिंग करते हैं। जैसे कि किसी पैराग्राफ को पढ़ के आपने उसकी समरी बता दी, किसी पैराग्राफ को पढ़ के आपने बताया कि इसमें ये ये दिया हुआ है, एज अ जिस्ट जब आप उसको फटाफट पढ़ लेते हो वो आपका स्कीमिंग होता है। So both strategies are in reading, और ये दोनों ही क्विक होती है, जल्दी जल्दी हम दोनों करते हैं, दोनों ही साइलेंट तरह की होती है, ज़ोर ज़ोर से नहीं पढ़ते, लेकिन दोनों में ये डिफरेंस है जो मैंने यहाँ लिख दिया है, और यही क्वेश्चन सीधा यहीं से फ्रेम हो जाएगा आपका क्वेश्चन, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या क्या देखा, लिसनिंग में जो था वो बता दिया, स्पीकिंग में कुछ खास पूछता नहीं है, पूछता तो मैं बता देती। रीडिंग के टाइप्स में साइलेंट, लाउड, इंटेंसिव, एक्सटेंसिव और स्किमिंग, स्कैनिंग आता है, ठीक है। अब यहाँ एक, एक ऑप्शन और यहाँ मैंने दिया है कि गुड रीडिंग इन्वॉल्व, अच्छी रीडिंग में क्या इन्वॉल्व होते हैं, तो इसको देखो, बस आपको पॉइंट याद रखना है कि अच्छी रीडिंग में क्या-क्या शामिल होता है। अच्छी रीडिंग वही रीडिंग होती है जहाँ पे एक ब-, बंदा क्या कर रहा है, एक पर्सन एनफर कर रहा है, चीज़ों को एनफर करना, ठीक है, या फिर प्रिडिक्ट करना, ठीक है, या फिर या फिर होता है पैराफ्रेज करना, ठीक है, पैराफ्रेज करना, या फिर आ जाएगा समरी बताना, ठीक है, किसी चीज की समरी बताना, एन्फर करना, प्रिडिक्ट करना, पैराफ्रेज करना, ये सब क्या है, गुड रीडिंग की स्ट्रैटेजी है। या फिर मीनिंग मेकिंग आता है, अर्थ का निर्माण करना सबसे अच्छा है, मीनिंग मेकिंग रीडिंग की स्ट्रैटेजी अच्छी रीडिंग मानी जाती है। और कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना, ठीक है, कॉन्टेक्सचुअल रीडिंग जो होती है, यानी संदर्भ के अनुसार पढ़ना सबसे बेस्ट माना जाता है। तो ये जो भी मैंने लिखा है ये सारे क्या हैं, आपके कीवर्ड्स हैं। ये कीवर्ड्स अगर आपको याद हैं तो आप क्वेश्चन कोई भी कर लोगे। अच्छी रीडिंग वही रीडिंग है जहाँ पे एक बच्चा एन्फर कर रहा है, प्रिडिक्ट कर रहा है कि कहानी में क्या होने वाला है, प्रिडिक्शन करना, ठीक है। या फिर एक वर्ड आता है कॉम्प्रीहेंशन करना, तो कॉम्प्रीहेंड अगर बच्चा कर रहा है वो भी अच्छी रीडिंग है, मतलब समझ रहा है चीज़ों को तो कॉम्प्रीहेंड हो गया। पैराफ्रेज मतलब अपने शब्दों में पढ़ के कोई चीज़ बता रहा है तो पैराफ्रेज कर रहा है। समरी बता देना किसी चीज़ की, और कॉन्टेक्चुअलाइजेशन करना यानी संदर्भ में अर्थ का निर्माण करते हुए पढ़ना गुड रीडिंग में आता है। ये इंपॉर्टेंट था बहुत ज़्यादा, ठीक है। अब हमारा रीडिंग होता है कंप्लीट, इतनी चीज़ें आपको रीडिंग में पढ़नी है। अब हम बात करेंगे राइटिंग में कि राइटिंग में पूछा क्या जाता है, तो जो पूछा जाता है वही बताऊंगी, इसके अलावा कोई हम बहुत डिटेल नहीं पढ़ेंगे। बाकी मैराथन सेशन ले लूँगी मैं आपके पेपर से पहले, तो आपका और भी कवर हो जाएगा। चलिए, तो यहाँ पे देखो राइटिंग दिया हुआ है। राइटिंग में दो चीज़ें पूछी जाती है, एक तो राइटिंग की स्टेज पूछी जाती है, अप्रोच, प्रोसेस अप्रोच क्या होती है वो पूछा जाता है आपके पेपर में। तो प्रोसेस अप्रोच याद रखना, राइटिंग क्या है, एक प्रोसेस है, राइटिंग प्रोडक्ट नहीं होती है। राइटिंग हमारे प्रोडक्टिव स्किल में आती है, लेकिन राइटिंग को प्रोडक्ट नहीं बोला जाता। राइटिंग क्या है, प्रोसेस है। इसके कुछ स्टेजेस होते हैं और कुछ टाइप होते हैं। तो पहले मैं स्टेजेस बता देती हूँ शॉर्ट में। स्टेजेस में प्रोसेस अप्रोच की कुछ स्टेजेस होती है, जैसे कि सबसे पहला स्टेज आता है प्री राइटिंग, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैं इसको कहूँगी, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। प्री राइटिंग होता है पहला स्टेज, जिसको हम कहते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग। मतलब कि आपको कोई भी चीज़ लिखनी है, आपको कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ पे आपको राइटिंग करना है, कुछ लिखना है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं। तो फर्स्ट स्टेज क्या है, प्री राइटिंग है। आप पहले आइडियाज़ को कलेक्ट करते हो कि आपको क्या लिखना है। दूसरे नंबर पे आता है आपका ड्राफ्ट, चलो आउटलाइन लिख देती हूँ, ठीक है। बहुत कई बार देखो स्टेजेस में ना, स्टे, स्टेजेस में भी वेरिएशन पूछा जाता है, कई बार चार स्टेजेस दे देगा, कई बार छः दे देगा, तो जितने पूछे गए मैं विस्तार से बता देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। आउटलाइनिंग भी कई बार दे देता है, ठीक है। तो दूसरा स्टेप मान लो आउटलाइनिंग, जो मैंने सोचा उसका मैं आउटलाइन बनाऊंगी। उसके बाद तीसरे नंबर पे कर दो ड्राफ्ट करना, ठीक है।
तो कई बार आउटलाइनिंग नहीं देता है पेपर में, कई बार दे देता है, तो इस इसीलिए याद रखना कि नंबर आगे पीछे हो सकते हैं। तो पहला है प्री राइटिंग, दूसरा है आउटलाइन करना उस चीज़ को, फिर ड्राफ्टिंग करना। ड्राफ्टिंग क्या होता है, ये इसका मीनिंग भी पेपर में आया हुआ था सीटेट में कि ड्राफ्टिंग का मीनिंग क्या है। ड्राफ्टिंग का मतलब होता है कि जो भी आपने लिखना है, जो आपको लिखना है वो आप पेपर पे लिख देते हो। तो ड्राफ्टिंग मतलब है कि आप उस कागज़ पे उतार उतार दोगे जो आपको लिखना है, ड्राफ्ट कर दिया आपने, ठीक है। उसके बाद आपने इसको ड्राफ्ट तो कर दिया, लेकिन फिर आप इसको रिवाइज भी करोगे, ठीक है। तो फोर स्टेप क्या आता है, रिवाइजिंग। आप देखोगे कि क्या इसमें कोई मिस्टेक तो नहीं है, एरर को देखोगे। रिवाइज करना मतलब आपने जो लिखा है, आपने जो ड्राफ्ट किया उसको आप देखोगे, उसको देखोगे कि कोई गलती वलती तो नहीं हो गई, रिवाइज करना हो गया, ठीक है। पांचवें नंबर पे आता है, मान लो कि आप रिवाइज कर रहे थे, कोई गलती निकल गई, तो उसको क्या, फिर आप उसको क्या करोगे, एडिट करोगे। जैसे हम अपनी पिक्चर्स भी एडिट करते हैं ना, इसी तरह राइटिंग में भी क्या है, एडिटिंग की जाती है कि कोई मिस्टेक है, कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक हो गई, कोई वर्ड गलत आपने लिख दिया या कुछ चेंज आप करना चाहते हो, तो आप क्या करोगे, फाइव नंबर पे रिवाइज करने के बाद उसको एडिट करोगे। एडिट को कहा जाता है प्रूफ रीड, ठीक है। तो ये दो वर्ड याद रखना। अगर आपसे पूछेगा प्रूफ रीडिंग या फिर एडिटिंग, तो दोनों सेम है। प्रूफ रीडिंग एडिटिंग दोनों सेम है, दोनों एक ही है, यानी यहाँ पे आप ठीक करते हो जो आपकी गलतियां हैं। उसके बाद हम इसको क्या कर देते हैं, रीड्राफ्ट कर देते हैं। अब आपने जो गलतियां की उसके बाद आप फिर से फ्रेश लिख दोगे, एक दोबारा से लास्ट आप उसको रीड्राफ्ट करोगे, दोबारा लिखोगे सही करके, तो उसको कहते हैं रीड्राफ्ट करना। उसके बाद सेवन नंबर पे क्या होता है, फाइनली पब्लिश कर देना। फिर आपने जो लिखा उसको आप फाइनली पब्लिश कर देते हो। तो ये क्रम होता है, ये होता है राइटिंग की process which is very very important, ठीक है। तो ये राइटिंग का प्रोसेस है। अब मैं डिस्कस कर लेती हूँ कि जो टाइप्स हैं वहाँ से क्वेश्चन आता है, तो टाइप्स बता देती हूँ फटाफट से। यहाँ पे राइटिंग के ना चार टाइप हैं जहाँ से क्वेश्चन पेपर में आते हैं, तो ये चारों क्रम से ही आपको पढ़ना है। सबसे पहली राइटिंग आती है कंट्रोल्ड। तो टाइप्स क्या है राइटिंग के, सबसे पहले है कंट्रोल्ड, कंट्रोल्ड राइटिंग, जहाँ पे आप उसको कंट्रोल, जैसे आपने ब्लैक बोर्ड पे एबीसीडी दे दिया या फिर आप उसको इस तरह से डॉट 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 वाला होमवर्क दे देंगे। तो जब हम छोटे बच्चों को इस तरह का काम शुरू में देते हैं तो ये जो राइटिंग होते हैं ये कंट्रोल्ड है, आप उनको जैसा बोलोगे वो वैसा वैसा ही लिखेगा, उसके अलावा कुछ नहीं लिखेगा। तो ये कंट्रोल्ड टाइप की राइटिंग होती है। दूसरी राइटिंग क्या होती है, दूसरी होती है हमारी कंट्रोल के बाद आ जाती है गाइडेड। गाइडेड राइटिंग में क्या होता है कि टीचर कुछ ना कुछ बच्चों को हेल्प देने लगता है। वो पूरी तरह से तो उनको ऐसे काम नहीं देगा, लेकिन वो थोड़ा हेल्प, थोड़ा हिंट दे देगा, थोड़े से वर्ड्स दे देगा तो बच्चे उन वर्ड के अनुसार लिखेंगे। जैसे मान लो मैंने बच्चों को ट्री दे दिया वर्ड, मैंने बच्चों को बोल दिया कि अच्छा बच्चों पेन वर्ड पे कुछ पांच सेंटेंस मुझे लिख के दिखाओ, तो मैं बच्चों को यहाँ वर्ड दे रही हूँ, मैं पूरा पूरा उनको सेंटेंस, उनको पैराग्राफ लिखने के लिए मैं अपनी तरफ से नहीं दे रही हूँ। यहाँ पे मैंने बच्चों को गाइड किया, मैंने उनको थोड़ा हेल्प दे दिया। तो सेकेंड टाइप की राइटिंग होती है गाइडेड, जहाँ टीचर केवल हेल्प, केवल सपोर्ट देता है उनको, तो गाइडेड है। तीसरी होती है फ्री राइटिंग। फ्री राइटिंग एक तरह की कौन सी राइटिंग में आती है? पर्सनल राइटिंग में आती है। फ्री राइटिंग में आप फ्री हैं, जैसे डायरी लिखना, डायरी लिखना, खुद की डायरी लिख रहे हैं हम, तो वहाँ पे ना ग्रामर का ध्यान देते हैं, ना हम बहुत ज़्यादा रूल्स का ध्यान देते हैं, हमें जो समझ आता है उसके अकॉर्डिंग जो है डायरी लिखते हैं। तो फ्री राइटिंग में बच्चा फ्री होता है, वो अपने व्यूज़ को प्रेजेंट करता है और अपने व्यूज़ को लिखता है। तो फ्री राइटिंग समझ आ गया होगा, बहुत डिफिकल्ट नहीं था। यहाँ बच्चा फ्री होता है कि वो कोई भी चीज़ लिख सकता है स्वतंत्र। उसके बाद चौथे नंबर पे आती है लास्ट में एडवांस राइटिंग। एडवांस तरह की राइटिंग कौन सी राइटिंग है? जैसे कोई बुक लिखना, अगर कोई बुक लिख रहा है तो वो कौन सी राइटिंग है? एडवांस राइटिंग है। कोई जनरल लिख रहा है अपना तो वो एडवांस राइटिंग है। तो एडवांस राइटिंग थोड़े बड़े लेवल पे होती है, जैसे कॉलेज में पहुंच के आप कोई पीएचडी कर रहे हैं और आप कुछ लिख रहे हैं, आपका कोई शोध काम चल रहा है, तो उस तरह की राइटिंग जो बड़े लेवल पे होती है, जो थोड़ी स्ट्रक्चर्ड होती है, ग्रामेटिकली बहुत अच्छी होती है, उस तरह की राइटिंग एडवांस राइटिंग होती है। जैसे कोई बुक देखोगे तो उस बुक में आपको मिस्टेक बहुत कम दिखेगी, प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड होती है वो राइटिंग। तो इस तरह की राइटिंग जो है वो एडवांस राइटिंग में आती है, जो बड़े लेवल पे हम करते हैं, जैसे कॉलेज लेवल पे हो गया, यूनिवर्सिटी लेवल पे हो गया, ठीक है। तो ये चार टाइप के राइटिंग थे। कंट्रोल मतलब टीचर पूरी तरह से उनको वही दे रहा है और बच्चे वही वही कर रहे हैं। प्राइमरी लेवल पे यही आपको देखने को मिलता है ज़्यादा। फिर धीरे धीरे आप देखोगे गाइडेड राइटिंग पे हम आ जाते हैं, हम बच्चों को केवल हेल्प दे रहे हैं, when ever they need support तभी टीचर उनको सपोर्ट देता है, अदरवाइज नहीं देता है। जैसे मैंने उनको चार वर्ड दे दिए, उन वर्ड से वो आगे अपने वर्ड बना रहे हैं, तो मैंने उनको थोड़ा सा स्कैफोल्डिंग दे दिया, फिर बच्चे खुद करते हैं, तो इसको गाइडेड कहा जाता है। फ्री राइटिंग में फ्री है, अपने व्यूज़ खुद लिखता है, जो भी उसको मन है वो उस तरह से राइटिंग करता है, और एडवांस में बड़े लेवल पे राइटिंग होती है, ठीक है। सो गाइज ये थे राइटिंग के प्रोसेस एंड राइटिंग के टाइप। आई होप कि आपको आज के सेशन में सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कोई भी चीज़ ऐसी मैंने नहीं पढ़ाई है जो अननेसेसरी हो या जो एग्जाम से रिलेटेड ना हो। Each and every word was important in today's session. So I hope कि आप लोगों को भी मज़ा आया होगा आज के सेशन में। And if you have any doubts regarding any topic then let me know in comment box. और इस तरह से हमारा लैंग्वेज स्किल्स कंप्लीट होता है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी। And if you are watching me for the very first time then don't forget to subscribe to my channel. और प्लेलिस्ट पूरी मिल जाएगी अगर आपको इंग्लिश पेडागॉजी पढ़ना है तो go and just check out my playlist. So मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.